जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी अनंतम शुक्राना, बेअंत शुक्राने आप जी के। गुरु जी आज आपका प्यारा प्यारा महासमाधि दिवस है, शुभ महासमाधि दिवस। संगत जी, आज 31 मई 2021 बहुत ही शुभ दिन है। आप कहेंगे कैसे? क्योंकि गुरुजी ने तो आज का दिन चोला छोड़ा था। पर हाँ, गुरुजी शरीर रूपी चोला छोड़कर हम सब में ही विराजमान होकर यहीं धरती पर रह गए। आज गुरुजी के मुख्य दिन को ऐसे मनाएं, बल्कि हर दिन को ऐसे मनाएं जैसे धरती पर चांद उतर आया हो। आनंदित रूप में मनाएं। 31 मई 2021 को गुरुजी महाराज जी का 14 वर्ष का वनवास अब समाप्त हो रहा है। आइए हम सब अपने परमात्मा का हाथ जोड़कर उनके आगमन की मंगल कामना करते हैं, क्योंकि जो कोविड प्रॉब्लम में हैं या थे वह भी 14 दिन को 14 बरस का वनवास की तरह ही काटते हैं। तो अब संगत जी किसी को कुछ नहीं होगा। गुरुजी तो कन कन शत प्रतिशत विराजमान है। पर यह दिन शोक मनाने का नहीं। संगत जी, आपने तो देख ही लिया है कि गुरुजी की अद्भुत शक्तियाँ हर पल हम सबके साथ में रहती हैं। गुरुजी के कहे अनुसार जो हम सबको बचा रहे हैं उनके लिए इस प्रकार से शोक मनाना सही नहीं है। इसलिए गुरुजी आप सबको अमृत वर्षा या और तरीके से अपनी ब्लेसिंग्स को फील कराते हैं। गुरुजी कहते हैं आनंद मंगल हो जगत में, समाज में, सबके परिवारों में आनंद ही आनंद हो। महाराज कहते हैं किसका जीवन सरल रहा है? सबसे ज़्यादा तकलीफ में तो भगवान ही रहते हैं। वो तो अपने दिल की बात भी किसी को बता नहीं सकते, बस अपने लिए कभी-कभी प्रार्थना करवा सकते हैं। जैसे हम सामूहिक जाप करते हैं, सामूहिक पाठ करते हैं। अमृत वेला में आज जैसे गुरुजी को सामूहिक जाप हम सबने गुरुजी के लिए अर्पण किया। हम सबको संगत जी गुरुजी का साथ देना है और वह तब होगा जब अपनी प्रॉब्लम्स शेयर करना बंद कर देंगे। सिर्फ और सिर्फ शुक्राना करते जाओ, मंत्र जाप करते जाओ और ब्लेसिंग्स पाते जाओ।
और नई पुरानी संगत का भेद मिटाओ। ये सब करने का अधिकार गुरु जी ने किसी को नहीं दिया। किसी से बैर, घृणा, द्वेष, नफरत और छोटा बड़ा ना करें। जितना जीवन शेष है बस हम उसे ही विशेष बनाएं, तभी गुरुजी प्रसन्न होंगे। और अपने से कमज़ोर लोगों को, अपने से छोड़े छोटे लोगों को प्रेम करें, बड़ों का इज्जत मान करें, उनको श्रद्धा भाव दें, खूब प्यार करें संगत को, उनकी संगत को प्यार करें। कोई भी इधर उधर की निंदा चुगली ना करें, इससे गुरुजी बहुत दुखी होते हैं। संगत ही अगर संगत का अपमान करे तो गुरुजी को और भी ज़्यादा दुख होता है। तो इसलिए संगत जी, गुरुजी कहते हैं तुम्हारा बुरा करने वालों से भी प्रेम करो, अपने दुश्मन को भी प्रेम करो, उसे क्षमा कर दो। गुरुजी कहते हैं जब तुम अपने मुंह पर जिप लगा लोगे, चुप रहोगे, तब मैं तुम्हारे बिहाफ पे बोलूँगा। अगर तुम बोलोगे तो फिर मैं बिल्कुल चुप हो जाऊंगा। तो इसलिए हमें किसी से आर्ग्यूमेंट नहीं करनी है, अपने आप को ऐसा बनाना है कि गुरुजी कभी भी हमसे नाराज़ ना हो। तो क्योंकि चिंता है ना, चिंता तो हर कोई करता है, चिंता नहीं करनी है। आज चिंता करने का समय नहीं है, चिंतन करने का समय है। वो एक बहुत ही प्यारे भजन की दो लाइन मैं आपको सुनाती हूँ। चिंता से भरा दिल साईं को दे दे, चिंता से भरा दिल गुरुजी को दे दे, तुझे दोनों जहां का सुख चैन मिलेगा। फिर पतझड़ में भी तेरी बगिया में साईं रहमत का हर फूल खिलेगा, चिंता से भरा दिल। तो कहते हैं कि कभी भी हमें कभी भी हमें नींद आ सकती है, किसी को अपने वक्त का कुछ नहीं पता। तो इसलिए जब नींद आ जाए तो अपने रोम रोम को हमें क्या बोल के रखना है। हो सकता है एक दिन तुम्हें नींद आ जाए, तुम रोम रोम को जरा बोल के रखना। बंद भी हो जाए जग के दरवाजे, तुम मन की खिड़की सदा खोल के रखना। किस रात में गुरुजी कब चुपके चुपके अपने भक्तों से खुद आन मिलेंगे, चिंता से भरा दिल तू गुरुजी को दे दे। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। तो इसलिए आज से हमने चिंता से भरा दिल किसे देना है? अपने गुरुजी को दे देना है। लेकिन उनसे हर वक्त अपनी परेशानियां संगत जी शेयर नहीं।